हरे कृष्णा। भगवद गीता अध्ययन माला कार्यक्रम में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। भगवद गीता केवल किसी एक धर्म समुदाय के लिए नहीं, अपितु समस्त मानव जाति को लाभान्वित करने वाला शास्त्र है। जिस प्रकार भगवान श्री कृष्ण द्वारा उनके शिष्य एवं प्रिय मित्र अर्जुन को दिए गए इस ज्ञान से उनके सभी संशय दूर हुए, उसी प्रकार हम भी भगवद गीता का अध्ययन करके एवं उसकी शिक्षाओं को अपने जीवन में उतार कर अपना जीवन सफल बना सकते हैं। आइए श्रीमान दास गदाधर प्रभु जी के साथ अध्ययन करें भगवद गीता का। हमारे प्रवक्ता श्रीमान दास गदाधर प्रभु जी ने पुणे विश्वविद्यालय के सिंहगढ़ कॉलेज से सन 2005 में कंप्यूटर इंजीनियरिंग में स्नातक की डिग्री प्राप्त की एवं जानी मानी सॉफ्टवेयर कंपनीज जैसे ओरेकल व टाइटन टेक्नोलॉजीज़ में भी वे कार्य कर चुके हैं। वर्तमान में प्रभु जी भारतवर्ष के अनेक बड़े राज्यों में भगवद गीता का प्रचार कर रहे हैं एवं युवाओं हेतु सेमिनार भी लेते हैं। तो आइए श्रवण करते हैं भगवद गीता अध्ययन माला श्रीमान दास गदाधर प्रभु जी के श्रीमुख से। धन्यवाद। हरे कृष्णा।
हरे कृष्णा। ॐ अज्ञानतिमिरन्धस्य ज्ञानाञ्जनशलाकया चक्षुरुन्मिलितं येन तस्मै श्रीगुरवे नमः। नमो विष्णुपादाय कृष्णपृष्ठाय भूतले श्रीमते भक्तिवेदान्तस्वामिन् इति नामिने। नमस्ते सरस्वते देवे गौरवाणी प्रचारिणे निर्विशेष शून्यवादी पाश्चात्यदेशतारिणे। जय श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर श्रीवासादि गौर भक्तवृंद। हरे कृष्णा हरे कृष्णा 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 हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे। हरे कृष्णा। आप सबका स्वागत है आज के इस भगवद गीता अध्ययन माला श्रृंखला में। और आज हम अध्ययन करेंगे अध्याय दो श्लोक क्रमांक साठ। यततो हि अपि कौन्तेय पुरुषस्य विपश्चितः इंद्रियाणि प्रमाथीनि हरन्ति प्रसभं मनः। हे अर्जुन, इंद्रियां इतनी प्रबल है तथा वेगवान हैं कि वे उस विवेकी पुरुष के मन को भी बलपूर्वक हर लेती है जो उन्हें वश में करने का प्रयत्न करता है। तो हमने इस श्रृंखला में ये जो दूसरे अध्याय का जो अंतिम भाग है, जिसमें भगवान को प्रश्न पूछे गए हैं अर्जुन के द्वारा कि आपका जो भक्त है, स्थित प्रज्ञ व्यक्ति है, वो कैसे उठता है, बैठता है, क्या भाषा बोलता है, क्या संवाद करता है। तो इन सभी का उत्तर देते हुए भगवान सब कुछ समझाते हुए कैसे उठता है, बोलता है, एक आंतरिक दर्शन दे रहे हैं जो हमने पिछले अनेक श्लोकों में चर्चा किया है। और इस श्लोक में वो यहाँ तक, इससे पहले वो इतना तक कह चुके हैं कि जो इंद्रिय हैं इनको संयम करके, जैसे कछुआ होता है वो अपने सारे इंद्रियों को अंदर कर लेता है जब उसे भय लगता है कि हाँ कुछ अनहोनी होगा, वैसा ही जो स्थित प्रज्ञ है वो देख रहा है कि भौतिक चीज़ें हैं, असंग है बाहर, तो अपने आप को संयम में रख लेता है, मतलब इंद्रियों पे अपना संयम रखता है। और जब उसे लगता है कि अब ये अच्छा जगह है, यहाँ संग लेना चाहिए, सत्संग लेना चाहिए, तो वो अपने इंद्रियों को बाहर कर लेता है। जो भक्त है वो बाहर कर लेता है और अपने आप को उसमें सम्मिलित कर लेता है और अपने आप को शुद्ध कर लेता है। ओम पवित्रो पवित्रो वा सर्वावस्थांगतोपि वा यः स्मरेत् पुंडरीकाक्ष स बाह्य अभ्यंतरः शुचिः। श्री विष्णु श्री विष्णु श्री विष्णु। अगर कोई व्यक्ति भगवान का नाम ले ले, उनका स्मरण भी कर ले, तो अंदर बाहर किसी भी अवस्था में, चाहे हो पवित्र हो या अपवित्र हो, वो क्षण भर में पवित्र हो जाता है। तो ये जो शक्ति है वो भगवान के संग में रहने की शक्ति है। कई बार सब लोग सवाल पूछते हैं कि प्रभु ये मन जो है बड़ा ही विचलित है, इसको मतलब एक बार में चार चार इच्छाएं आती हैं और विचार तो पचासों आते हैं और करने की क्षमता एक का दो की ही होती है, लेकिन उनका काल अनुरूप नहीं होता, तो क्या मतलब कैसे इस मन को संभाला जाए। तो प्रभुपाद जी तो सीधा तात्पर्य में लिखते हैं श्रील प्रभुपाद जी कि मन को संभालने का एक ही तरीका है, वो मतलब मन कृष्ण निवेशयेत, कि मन को कृष्ण में आप लगा दो, भगवान की लीलाओं में, भगवान के स्मरण में, भगवान की इस प्रकृति का चिंतन भगवान के संबंध में करने का प्रयास करके, जीव का संबंध भगवान से प्रयास करके, वो ये जोड़ के ये पूरे संसार को आप जब समझ जाइएगा और भगवान के मूल स्वरूप को समझ जाइएगा, उनके नाम और गुणों को समझ जाइएगा, तो वो समझते समझते ये जीवन भी बीत जाएगा और इसके बाद ये शरीर ही नहीं बचेगा यातना के लिए। तो यहाँ पे एक इनर इंजीनियरिंग की बात कर रहे हैं भगवान, और ये यही समझाते समझाते वो वो इससे पहले भी बोल चुके हैं, सो इसलिए पहले वाले श्लोक में कि अगर कोई ऊंचा रस आपको मिल जाए तो छोटा रस आप आसानी से छोड़ देते हैं। वैसे ही कृष्ण भक्ति की ऊंची रस अगर आपको प्राप्त हो जाए तो योग, ध्यान, धारणा, ये सब में ध्यान लगाने का कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि ये शारीरिक है और कठिनतर है और ये कृत्रिम रूप है अपने इंद्रियों को संयम करने का। और इससे एक ड्रॉबैक या इसका कह सकते हैं एक विपरीक्ष विपरोक्ष भाग ये है कि व्यक्ति अहंकारी भी हो सकता है, क्योंकि उसको लगने लगेगा कि हाँ देखो अब मैं संयम कर सकता हूँ, मैं जब चाहूँ तब भूखा हो सकता हूँ, जब चाहूँ मेरे भूखों को दबा सकता हूँ, तो उसे अभिमान आने लगेगा और अभिमान घमंड का रूप ले लेगा और घमंड और एक आवरण बना देगा, और एक शरीर और एक आवरण। तो शरीर संयम में हो जाए लेकिन अभिमान बढ़ जाए तो कोई फायदे का नहीं है। इससे अच्छा है कि व्यक्ति निराभिमान रहे और इंद्रियों को संयम करने का प्रयास करने के बजाय वो अपने मन को भगवान में लगा दे, तो इंद्रिय अपने आप संयम में हो जाएंगे। जैसे कभी-कभी एक प्रैक्टिकल किया जाता है, तो एक टेबल पे, ये ट्रू प्रैक्टिकल है या यूट्यूब पे भी अवेलेबल है, कई लोग इसको देख भी चुके होंगे। तो एक टेबल पे आयन फाइलिंग्स रख दिया, जो आयन फाइलिंग या कोई भी टुकड़े मट्टी के, मट्टी जैसा हो या फिर एक प्रकार का, या आयन फाइलिंग रख दिया, और जो एक ट्यूनिंग फॉर्क होता है, एक फ्रीक्वेंसी में आप बजाएंगे तो एक फ्रीक्वेंसी तैयार होता है, और उस फ्रीक्वेंसी को लगाते ही उस टेबल को, तो वो जो मट्टी वो एक आकार ले लेता है, एक एक सर्कल बना लेगा या ऐसा डिज़ाइन ले लेगा। तो फ्रीक्वेंसी के हिसाब से डिज़ाइन भी बदलता है। तो ये प्रकृति ऐसे काम करती है। तो जब आपकी मन की फ्रीक्वेंसी बदलेगी तो आपकी शारीरिक इच्छाएं, ज़रूरतें भी बदलेंगी, लेकिन पूर्व इच्छाएं जो हैं वो उसे संघर्ष करेगी। उस समय की ये बात कर रहे हैं भगवान। अब जो श्लोक में बात कर रहे हैं भगवान, कि वो करते वक्त भी कितना चैलेंज है, ये मत सोचे कि बस हाँ हो गया तो हो गया। तब साधक के रूप में जो चैलेंज आने वाला है वो भी भगवान पहले ही बता के दे रहे हैं इस श्लोक में। तो वो कह रहे हैं यततो यततो ही अपि कौन्तेय पुरुषस्य विपश्चित इंद्रियाणि प्रमाथिनि हरन्ति प्रसभं मनः। वो कह रहे हैं कि अगर कोई वो इतने वेगवान है इंद्रिय कि वो खींच के ले जा सकते हैं व्यक्ति को, पूरी तरह से वो भूल जाएगा कि वो इसको कंट्रोल करने बैठा था। तो अगर हम बहुत उसको दबाने का कोशिश करें तो हो सकता है वो विपरीत क्रिया करने लगे। जैसे हमने पिछले श्लोक में भी देखा, तो विश्वामित्र मुनि का उदाहरण हमने देखा कि कैसे विश्वामित्र मुनि ध्यान लगा रहे थे और मेनका आ गई, अप्सरा आ गई, और उसके पायल के झंकार, केवल झंकार मात्र से मन जो है वो विचलित हो गया। तो केवल इंद्रियों को संयम करें और मन को भगवान में निवेश ना करें, उनमें और ध्यान लगाने का प्रयत्न ना करें, अपने अपने मन को भगवान की सेवा में रत ना रखें, तो ये इंद्रिय भी जो दबी हुई है किसी भी क्षण एक आवाज से या एक इच्छा से वो अपने आप हिल के अलग हो जाएंगी, वो वो अपने भोग वासना में लग जाएंगी। तो इसलिए यहाँ भगवान अर्जुन से कह रहे हैं कि मन को जो है वो इस कार्य में लगाना चाहिए, वरना इस रास्ते में तो बड़े बड़े घायल हो चुके हैं और बड़े बड़े लोग परास्त हो चुके हैं।
तो एक ऐसी ही कथा, एक प्रभुपाद जी यमुनाचार्य जी का नाम लेते हैं तात्पर्य में। वो कहते हैं कि जैसे यमुनाचार्य थे तो जब उनका श्लोक है, यमुनाचार्य श्रीपाद रामानुचार्य के गुरु हुए और इनका जीवनी हम लोग सुनेंगे जरूर, परंतु उससे पहले हमको ये समझना होगा कि वो उस स्तर तक पहुंच गए बाद में। पहले गुरुकुल के बच्चे थे, फिर राजा बने, फिर वापस सन्यासी बने, और फिर सन्यासी बनने के बाद वो, वो एक श्लोक कहते हैं, जब उस उच्च रस को पा गए तब वो ये कहते हैं अपने एक माला में, वो कहते हैं, यदवधि मम चेतः कृष्ण पदार विंदे नव नव रस धाम धामनि अद्युतम रंतुमासित तदवधि बत नारी संगमे स्मर्यमाने भवति मुख विकारः सुष्टुम निष्ठिवनम च। वो कह रहे हैं जब जब से मेरा मन, वो भगवान से प्रार्थना कर रहे हैं, जब से मेरा मन भगवान कृष्ण के चरणार विंदों की सेवा में लग गया है और जब से मैं नित्य नव दिव्य रस का अनुभव करता रहा हूं, तब से स्त्री प्रसंग का विचार आते ही मेरा मन उधर से फिर जाता है और मैं ऐसे विचार पर थू थू करता हूं। तो ये हो जाता है कि इस भौतिक संसार में सबसे बड़ा रस है कामोपभोग। तो उस रस को भी जो है ये भक्ति का रस के बीच में अगर वो विचार भी कहीं आ जाए तो कह रहे हैं मैं थूक देता हूँ, इतना तुच्छ लगता है मुझे। एक वेश्या थी, उसका नाम था पिंगला। तो वो इसका कहानी हमने पिछले कुछ सत्रों में बताया था, लेकिन एक सार रूप में बताऊंगा क्योंकि यहाँ उसका बताना जरूरी है। वो वेश्या थी, परंतु एक दिन जब कोई उसके पास नहीं आया और बहुत विचार करने लगी, दुखी भी हो गई थी, कोई नहीं आया मेरे पास, अचानक से हृदय में जो है वो दिव्य ज्ञान प्रकाश हो गया। तब वो खुद गाती है, भागवत पुराण के ग्यारहवें स्कंद के आठवें अध्याय के तीस से चालीस श्लोक में उसका जो पिंगला का गीत है वो आता है। तो वो गाती है, वो कहती है, संतम समीपे रमणम रतिप्रदम वित्तप्रदम नित्यमिमं विहाय अकामदम दुख भयादिशोक मोहप्रदम तुच्छमहं भजे ज्ञा। कि एक ऐसा तुच्छ मैंने प्रयत्न किया इस संसार के लोगों को खुश करने का, हे प्रभु संतम समीपे, आप तो मेरे हृदय में विराजमान हैं, मैं आपको प्रसन्न करने के बजाय उनको प्रसन्न करने में लग गई, मैं कितना तुच्छ प्रयास कर रही थी और अब मैं जाग गई हूँ, इसलिए मैं आपको नहीं छोड़ूंगी। तो अगर कोई किसी भी व्यवसाय में हो, कैसा भी हो, अब अगर काम में सच में सुख होता तो ये वेश्या सबसे सुखी मानी जाती। लोग कहते हैं मेहनत ही भगवान है, अगर मेहनत भगवान है तो गधा सबसे बड़ा भक्त हो जाता। अगर कोई कहता है नहीं काम ही सबसे बड़ा चीज़ है, तो फिर वेश्याएं सबसे ज़्यादा सुखी होनी चाहिए थी, जबकि वो सबसे दुखी रहते हैं, उनकी समस्याएं बहुत ही अजीबो गरीब रहते हैं। तो दिक्कत ये है कि हम, ये हमारी सोच है, लेकिन सत्य ये नहीं है। सत्य ये है कि ये तुच्छ है, लेकिन इस इससे ऊपर हम उठ नहीं पाए। हमारे रस को, जो हमारे जीवन का आध्यात्मिक रस जो भाग है, उसको हम उठा नहीं पाए। भगवान से अपने संबंध को जोड़ने में हम कहीं कम रह गए।
तो यहाँ पे जब रामानु यमुनाचार्य की हम बात कर रहे हैं, जो अभी श्लोक उन्होंने गा के हम सब ने देखा, इसमें वो कह रहे हैं कि ये तुच्छ चीज़ है। तो यहाँ पहुँचने से पहले उन्होंने बहुत अलग अलग रसों का आस्वादन करके यहाँ पहुँचे वो। यमुनाचार्य, श्रीपाद यमुनाचार्य जब छोटे थे तो अपने गुरुकुल के गुरुजी के साथ पढ़ते थे और उनके नाना जी बहुत बड़े भक्त थे। उनके नाना जी श्री रंगनाथ जी के भक्त थे। रंगनाथ स्वामी जो आप श्रीरंगम जाएंगे तमिलनाडु में आज भी, तो वहाँ बहुत सुंदर मंदिर है, रंगनाथ जी का दर्शन करने के लिए लोग जाते हैं। और दो कावेरी नदी के, दो कावेरियों के बीच में वो जगह है जहाँ रंगनाथ जी विराजमान हुए। रंगनाथ जी श्री रामचंद्र के वंशज इक्ष्वाकु, वो लोग सब पूजा करते थे। फिर करते करते वो राम, प्रभु राम तक आया। प्रभु राम भी रंगनाथ जी के सेवा करते थे। लेकिन जब विभीषण राम जी के पास शरणागति ले लिए थे और जीतने के बाद अयोध्या चले गए थे, तो अयोध्या में उन्होंने कहा कि प्रभु हम यहीं रहेंगे, हम हम लंका नहीं जाएंगे। तो भगवान बोले नहीं नहीं ऐसा नहीं, आप लंका जाइए, वहाँ के लोगों को धर्म और न्याय का पाठ पढ़ाइए और लोगों को आध्यात्मिक मार्ग में जोड़िए। तो बोले मैं अकेले नहीं जा पाऊँगा, तो आप भी मेरे साथ चलिए। तो बोले ऐसा है, तुम रंगनाथ जी को लेके जाओ। तो रंगनाथ जी को लेने का मौका विभीषण को दिया। तो विभीषण लेके जा रहे थे। तो जब जा रहे थे तो उसी दो कावेरी नदी के बीच में उनको आ, कुछ शारीरिक ज़रूरतों के कारण उन्होंने थोड़ी देर के लिए भगवान को वहाँ रोक दिया और वापस आए। तो जब वापस आए तो वहाँ के ब्राह्मणों ने देखा कि अरे वाह, रंगनाथ जी यहाँ हैं, ये तो इक्ष्वाकु से आए हुए पूजित विग्रह हैं, तो ब्रह्मा जी ने पहले जो रचना की है वो विग्रह हैं। तो वो बोले कि ये यहीं रहेंगे। आ वो दक्षिण मुख की तरफ देख रहे थे रंगनाथ जी। तो जब विभीषण आए तो बोले कि रंगनाथ जी बोले देखो अब मैं यहीं रहूँगा। बोले अरे प्रभु आप तो मेरे साथ लंका आने वाले हैं। तो बोले नहीं, मैं यहाँ से दक्षिण की तरफ देख रहा हूँ, तो मैं तुम्हें तुम्हारी तरफ मेरी नज़र जरूर है, लेकिन मैं रहूँगा यहीं। <laughs> तो रहे रंगनाथ जी में। तो <clears throat> उनके नाना जी, यमुनाचार्य के नाना जी बहुत बड़े भक्त थे रंगनाथ स्वामी के, और बहुत ही प्रगाढ़ विद्वान थे, सारे सिद्धांतों को जानते थे, सारे दर्शनों का ज्ञान था उन्हें। तो उसके बाद उनका जो नाती था या तो वो यमुनाचार्य जो बालक थे वो गुरुकुल में पढ़ते थे। उनके गुरुजी जो थे वो वैष्णव थे, लेकिन उधर ही एक छोला राजा था। तो छोला और पांड्य दो राजा थे। छोला जो थे वो शिव जी के भक्तों को ज़्यादा प्रधानता देते थे और वैष्णव को नहीं देते थे, और पांड्या राजा जो था वो वैष्णव को प्राधान्य देता था। तो ये एक राजा के लेवल पे था, परंतु गुरुकुल दोनों के होते थे। तो ये छोला राजा के अंदर आने वाला राज्य था, तो जो यमुनाचार्य के गुरुजी हैं वो हार गए थे, वो एक डिबेट में कोलाहल के साथ हार गए थे। कोलाहल ये राजा का खास विद्वान या ब्राह्मण या दिग्विजय माना जाता था, जिसको पूरे भारतवर्ष में कोई परास्त नहीं कर पाया। तो वो इनके साथ डिबेट में हार गए। तो डिबेट में हारने के बाद उन्हें कुछ ज़मीन जो था वो राजा को दान करना पड़ेगा, ऐसा एक नियम था। तो तो ये बोले ठीक है, वक्त आने पर हम आपको ज़रूर मदद करेंगे, लेकिन अभी हमारा कुछ नहीं है। तो कोलाहल एक दिन ऐसे ही चला गया उधर उनके बच्चों को इम्प्रेस करने के लिए कि मैं देखो तुम्हारे गुरुजी को हरा दिया हूँ। तो घोड़े पे गया, सबके साथ गया और बोले बच्चों कहाँ है तुम्हारे गुरुजी? तो कोई था बड़ा, वो बोला गुरुजी गए हैं बाजार, वो आएंगे थोड़ी देर में, तब आप मिल लीजिएगा। तो बोले अरे अरे तुम्हारे गुरुजी, निंदा करने लगा इनके गुरुजी का। तो गुरु निंदा सुनना तो मतलब महा अपराध है। तभी यमुनाचार्य जो बालक था वो बोले कि आप में ऐसा क्या है जो आप हमारे गुरुजी को ऐसा बात करते हैं आपको? तो बोला अरे तुम्हारे गुरुजी मेरे साथ हार गए। तो बोले वो तो हमारे गुरुजी की दया कि तुमको यहाँ से जीता के छोड़ दिया है तुम्हारा सम्मान रखने के लिए, वरना तुमको महल में कौन रखता था। बोले बालक तुम क्या बोल रहे हो, तुम्हारी इतनी औकात, तुम मुझसे लड़ रहे हो। तो बोले ऐसा है तुम मुझसे डिबेट करो, आप मुझसे द्वंद्व करो, अब मैं तुम्हें दो मिनट में परास्त कर दूंगा। तो जितने हारे हुए ब्राह्मण थे वो सोचे कि अच्छा ये लड़का अगर इसको डिबेट में हरा देता है तो इसकी पूरी इज्जत उतरेगी, ये छोटा बच्चा है, और अगर ये जीत गया और अगर ये जीत गया तो तो ये तो छोटा बच्चा है, हारा है तो मतलब कोई दिक्कत नहीं, छोटे बच्चे को हरा है तो इसका कोई नाम नहीं होगा, तो इसका हारना जरूरी है इससे। तो बोले हाँ हाँ ये बात सही है, छोटा बच्चा है तो क्या हुआ, इससे तुम्हें डिबेट करना चाहिए। आज शास्त्रार्थ में एक होता था कि एक बार चैलेंज कर दिया तो चैलेंज कर दिया, तो उसको वो बोले ठीक है कल आ जाना दरबार में। तो बोले मैं वैसे नहीं आऊँगा जैसे तुम बाकी द्वंद्वी प्रतिद्वंदियों को लेके जाते हो हाथी पे बैठा के, वैसे मुझे यहाँ से हाथी पे बैठा के ले जाओगे दरबार में तब मैं आऊँगा, वो मेरे गुरुकुल के बच्चों के साथ। तो जब जब आए तो गुरुजी को पता चला कि ये ऐसा बोल दिया है, तो बोले कोई बात नहीं, लेकिन तुम्हारी इच्छा है तो जाओ। तो उनको दूसरे दिन हाथी से लाया गया और सारे गुरुकुल के बच्चे फ्री में हाथी सैर करते हुए पहुंच गए राजा के दरबार में। राजा के दरबार में पहुंचे तो सारे ब्राह्मण और सारे जो मंत्रीगण थे सब देख रहे थे। बोले आज कुछ घमासान होगा, ये बच्चे के चेहरे पे तेज है। और कोलाहल जो शिव जी का भक्त था भस्म लगाए हुए एकदम बैठा था, और कोलाहल एकदम ऐसा पाँव ठपठपा रहा था, ठाप ठाप एकदम, जैसे कि आज तो ये बच्चे को हम चटनी बना देंगे। तो कोलाहल के लोग जय कोलाहल चिल्ला रहे थे। और यहाँ पे जो गुरुकुल के बच्चे थे वो लोग खुश हो गए कि राजा के दरबार में एंट्री तो मिल गया एक बार <laughs> कोई ना कोई बहाने से राजा के दरबार में एंट्री तो मिल गया।
तो इन्होंने देखा कि रानी ने देखा कि बच्चे में तेज है, तो रानी ने कहा वाह जीतेगा तो ये बालक। तो राजा का अति प्रिय कोलाहल था। राजा बोला अरे ऐसे नहीं है, मेरा कोलाहल सबसे बड़ा विद्वान है, वो तो इस बच्चे को तो दो वाक्य में पलट देगा, इसके बच्चे की जो असलियत है वो दो मिनट में पता पता चल जाएगा इसके एक वाक्य से। तो रानी बोलती है अगर ये लड़का जीत गया, अगर ये लड़का जीत गया और नहीं सॉरी ये लड़का अगर हार गया तो मैं तुम्हारी दासी बन जाऊंगी रानी का पद छोड़ के, मैं रानी का पद छोड़ के दासियों के बीच में अपना जीवन निकाल लूंगी। इतना कॉन्फिडेंस देख के राजा भी बोला अगर ये लड़का जीत गया तो हम इसको आधा राज्य दे देंगे इनाम में, छोला का आधा राज्य इस भक्त को हम दे देंगे। तो दोनों में सबने देखा कि राजा और रानी में द्वंद्व हो गया, इधर का द्वंद्व राजा रानी तक पहुंच गया और सभी जो कोलाहल के मंत्रीगण थे वो लोग बोल रहे थे अरे कोलाहल एकदम इसको एक ही पहलू में ठीक कर दो। और जो गुरुकुल के बच्चे थे बोलते वो लोग तो उत्तरी लेके घूम रहे थे, बोला अब हम हम लोग आए हैं, हम लोग आज परास्त करके जाएंगे मंत्रीगणों को। तो दोनों में द्वंद्व हुआ, वार्तालाप चालू हुआ। तो शास्त्रार्थ का नियम था कि तीन तीन सवाल एक दूसरे को पूछे जाते हैं और अगर कोई जवाब न दे पाया और सामने वाले ने जवाब दे दिया तो वो जीत जाता था। तो कोलाहल ने कुछ सवाल पूछे यमुनाचार्य को, यमुनाचार्य ने जवाब दिए। तो बोले ठीक है अब तुम्हारी बारी है, तुम तीन सवाल पूछो। तो ये यमुनाचार्य ने पूछा कि क्या तुम्हारा तुम जो मैं तुम्हें वाक्य कहूँगा उस वाक्य को तुमको सिद्ध करना है। तो उन्होंने कहा तुम्हारी माँ बांझ है। तो वो बोले एक्चुअली वो सिद्ध नहीं करना था, लेकिन मैं सरलता के लिए कह रहा हूँ क्योंकि बहुत सारे लोग उस ट्विस्ट को नहीं समझ पाएंगे। लेकिन ये वो कह रहे थे कि तुम ये प्रूव कर दो कि तुम्हारी माँ बांझ है। वो मन ही मन सोचा अगर मैं पैदा हुआ हूँ तो मेरी माँ बांझ कैसे हो जाएगी। तो बोले ना ये ये कैसे हो सकता है। तो सब लोग पंडित लोग देखने लगे, बोले बच्चे तुम जानते हो तुम क्या पूछ रहे हो। बोले आपसे जवाब न मिले आपको तो बस हार मान लीजिए, बाकी जवाब मैं बाद में दूंगा। तो बोले इसका कोई जवाब नहीं है। तो बोलते ठीक है दूसरे सवाल का जवाब दीजिए, दूसरा वाक्य मेरा सिद्ध करिए, राजा जो है वो पापी है। तो कोलाहल डर गया, बोला अगर मैंने सिद्ध कर दिया कि राजा पापी है तो राजा मेरे को मार देगा, और नहीं सिद्ध किया तो हार जाऊंगा। तो बोला ये क्या सवाल है। तो बोले नहीं आ रहा है तो छोड़ दीजिए। तो दूसरा सवाल हार गया। जब उसने तीसरा सवाल पूछा, बोले रानी चरित्रहीन है इसको सिद्ध करिए। तो रानी चरित्रहीन है कैसे सिद्ध करूंगा, रानी मार देगी कि आज्ञा देगी मैं अभी मर जाऊंगा। तो बोले ये तीनों असिद्ध होने वाले वाक्य हैं, तो अगर तो तुम सिद्ध करके दिखाते हो तब हम मानेंगे, नहीं तो ऐसे तो कोई भी कुछ वाक्य बोल सकता है। तो बोले फिर सुनो, मनु संहिता के हिसाब से अगर कोई माँ को केवल एक ही बेटा हो तो उसको भी बांझ ही माना जाता है, क्योंकि एक ही बेटा है तो सांकेतिक रूप से वो बांझ मानी जाती है। इसलिए कोलाहल तुम अपनी माँ का एक ही बेटा हो, इसलिए तुम्हारी माँ भी बांझ है। तो बोला हाँ ये बात सही है। फिर दूसरा सवाल, तो बोले हमारे राजा जो हैं वो बहुत पुण्यवान है, बहुत अच्छा कार्य करते हैं, सब सब लोगों में दान करते हैं, सबका भला करते हैं, परंतु प्रजा का एक छठा जो पाप है वो राजा को लग जाता है बिना कोई काम किए। इसलिए प्रजा अगर कोई पाप करता है तो उसके एक छठा पाप लगने के कारण राजा भी पापी है। तो ये सुन के राजा भी संतुष्ट हो गए कि क्या जवाब है, मैं पुण्यवान हूँ लेकिन लोगों का पाप मुझे लेना पड़ता है, वाह बहुत अच्छा। राजा भी खुश हो गया। तो <clears throat> बोले फिर बताओ तो रानी कैसे चरित्रहीन है? तो बोले रानी हमारी पवित्र है, एकदम शुद्ध और चेस्ट यानी पतिव्रता ऐसी स्त्री है हमारी रानी, परंतु राजा में तैंतीस कोटि देवताओं का वास होता है, इसलिए राजा से संबंध होने के कारण उन पे भी चरित्र का कलंक लग जाता है। ये सुनते ही पूरा जो असेंबली था वो एकदम आंख चौकन्ना हो गया, बोले ये बच्चा विद्वान है, तो आला बंदार आला बंदार करके चिल्लाने लगे। और ये जो लड़का था इसको आधा राज्य मिल गया। और राज्य करते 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 वो इतना मग्न हो गया, वो भूल गया कि वो बड़ा भक्त था। तो फिर उन्होंने राज्य करते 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 फिर एक दिन उनके नाना जी ने एक ब्राह्मण को कहा कि किसी भी तरह मेरे जो नाती है इसको तुम कैसे भी वापस लेके आओ और भक्ति में लगाओ, ये तो राजा महाराजा बनने के चक्कर में फंसा हुआ है। तो उन्होंने सोचा कैसे, अब ये तो राजा है, इसके घर तक जाएंगे तो कैसा मानेगा। तो उन्होंने ना उसके किचन में जो खाना बनाता है उससे दोस्ती कर लिया और उसको तुड़ुवलाई करके एक पत्ता आता है, उस पत्ते को खिलाते थे और पत्ता खा के ये राजा को एकदम सत्वगुण, क्योंकि राजा रजोगुणी होता है, उनसे सत्वगुण का भास होने लगता था। तो उसे ऐसा लगता था कि तो एक दिन वो नहीं आया ब्राह्मण, तो राजा ने पूछा कि बंसिया को कि कहाँ गया है, कहाँ से आता था ये पत्ता? तो बोले एक ब्राह्मण दे के जाता था। बोले ढूंढो उसको। ढूंढा तो वो व्यक्ति मिला, तो राजा उसके पास गए। तो ये राजा को बोला, राजा ये छोड़िए, मैंने आपके लिए आपके नाना जी ने बहुत बड़ा संपत्ति रखा है और चार दी, सात दीवारों के अंदर उसको छुपा के रखा है और उसको बचा के रखने के लिए एक नाग भी है, तो उसको केवल वो आपको ही प्राप्त होगा। तो क्योंकि ये राजा था तो ये सोचा कि चलो अभी कोई बड़ा धन है, तो लेके निकले। जब निकले इनके साथ तो बोले आप अकेले आइएगा, लेकिन बोले आप अकेले आइए। अकेले गए, अकेले गए तो ये जो भक्त थे राम मिश्र, जो ब्राह्मण थे जिनको उनके नाना जी ने अपॉइंट किया था, ये गीता के श्लोक गाने लगे। और जब वो गीता के श्लोक गाने लगे तो यमुनाचार्य को अपना जो भक्ति वाला भाग है वो जाग गया। वो जो उनका भगवान से पहले से संबंध था वो जाग गया, और राजा वाला जो माया जाल है उसमें से फंसे थे वो इसमें आ गए। और वो गाने लगे गाने लगे और बारहवें अध्याय में आने लगे, हाँ, मय्येव मन आधत्स्व मयि बुद्धिम निवेशय निवसिष्यसि मय्येव अत ऊर्ध्वं न संशय। और ऐसे जो श्लोक है वो गाते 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 वो उनको जो असली भगवान के प्रति उनकी जो रति थी वो जाग गई। तब उन्होंने सब छोड़ के बोले अब हम यहाँ नहीं जाएंगे। तो बोले हमको आप वो भक्ति में ले चलो, मुझे नहीं चाहिए आपका धन। तो बोले नहीं देख लो धन क्या है। तो उनको श्रीरंगम लेके सात दीवार के अंदर जो रंगनाथ स्वामी हैं उनका दर्शन करवाया। तो उनको उनकी जो पुरानी भक्ति थी वो जो पहले करते थे वो जाग गया और वो इसमें पूरी तरह से लग गए। तो इंद्रियां ऐसे होते हैं कि वो कहीं भी आपको माया के जाल में फंसा सकते हैं, लेकिन अगर आपने भक्ति किया है, साधना किया है, तो वो एक समय बाद भगवान उसको मदद करते हैं उस व्यक्ति को जगाने के लिए, और फिर वहाँ से वो वापस आगे अपनी प्रवास को चला सकता है। तो हमको ये समझना चाहिए कि कोई कितना ही बड़ा भक्त हो, बाद में बड़े सन्यासी बने तभी उन्होंने कहा कि मैं थूकता हूँ ऐसे विचार पे, अब मेरा, क्योंकि वो राजा थे ना तो ऐसे माहौल में रहते थे, लेकिन अब जब उनको समझ गया कि ये सबसे ऊंचा चीज़ है तो उसमें वो लग गए। तो श्रीपाद रामानुचार्य यमुनाचार्य का यहाँ पे वर्णन भी आता है उस मामले में। तो ऐसे भगवान आगे भी बताने वाले हैं कि किस प्रकार से ये जो मन है जिसको अभी भी बड़े बड़े लोग संभाल नहीं पाते हैं, और जो इंद्रियां हैं जो बहुत खींचती हैं, इनको किस प्रकार से वो जो भक्त है वो किस प्रकार से उसको संयम में करता है। तो इसलिए हमारे श्रृंखला में बने रहिएगा। हम लोग अगले सत्र में इसका अगले श्लोक को लेकर चर्चा करेंगे। बहुत बहुत धन्यवाद। हरे कृष्णा।